मेरे साइवे मेरे यार वे मेरी सिंत मोड मोहार वे मुझे अपने नेनों के पास रख मुझे अपने दिल में उतार वे मुझे अपने रंग में रंग ले तेरे संग मेरी बहार वे वो कोई करामते इश्क हो जो मुझे मिले तेरा प्यार में करता फ्यार करना अरे रंग मुझे और वेटा रंग field करता में एंग लेम लेड करें से रंग करामते अपने कुछ जी सर, क्या मैं अब निकल चाहूं? काफी दियर हो चुकिया, मैं बहुत थक चुकी हूं तू टायर जी जी, पर्मेटेशन मिर्कुल तयारा, फिकर नहीं करें, कल सुब आती मैं आपको दिखाऊंगी जी खुदा आफेस क्या मैं आपको दिसे हुआओाएस क्या मैं आपको दिखाएस क्या मैं आपको दिखाएस वेला। हलो मैंशी को तुम कैसे हूँ ? शामी राज नहीं मिल सकती बहुत थक गए। प्रेजिंटेशन बनाने एकल बॉस ने कहा है देनी उन्हें हराल में फ्रजा कर बोई बनाऊंगे हाँ बस खर के लिए निकल रही थी आज नहीं कल या परसुम बनाएंगे खुदा आफिस प्रेजिंटेशन प्रेजिंटेशन आफिस फसले तबा कराएगा मेरी सेंट ट्रांसपोर्ट की हरदालती इसलिए देर हो गई बक्वास करता है मेरे सामने शैर्जा देख अगर ट्रक मिलता है तो ठीक है नहीं तो अपने सर पे लाग के लाग खात की बोरिया जी सेंट चला क्या अकल मंदी का सबूत दिया है तुमने एक देहाती ही पसंदाना था तुमें एक देहाती से शादी करोगी तो शामीर ऐसा नहीं है आप एक दफाव से मिल कर देखे वो अच्छा है और अम्मी उठ लैंड लॉड है नह्मा मुझे कोई जरूरत नहीं है कि मैं उसकी मन्भूस शकल देखू तुम्हारा बाब भी लैंड लॉड था भूल गई हो तुम क्या दिया उसने हमें छोड के चला गया तुम्हें मुझे जागिर्दार नवाव लैंड लैंड लॉड माइफॉट हम भी सब एक जैसे नहीं होते अब अब इसींवे कोई बहुत बदाब या जमीदार नहीं है अच्छा अब बहुत बदाब जमीदार नहीं है जाहिल जाहिल ही होता है बड़ा या छोटा नहीं होता इसे देनीँचर्णत üç्प цент नहीं पर्था wonderful अगर मुझे जरा सभी अंदाजा होता कि मेरी साधत मन बेटी इतनी खुद घर्ज हो जाएगी तो और नसली नभीला में तुम्हें कभी इतनी आजादी न देती। कभी तुम्हें युनिबस जी न भेच दी कम जब करने की अजाज़त तो बिलकुल न देती। मैं आपसे अजाज़त मांग भी नीरी नहीं मुझे आपकी अजाज़त चाहिए। मैं खुद मुक्तार हो अपने फैसले खुद कर सकती हूँ और मैं आपको कोई पालतू जानवर नहीं हो जिसके खलें में पट्टा डाल के रखना चाहती हैं हमेशा। मैंने कोई पटा नहीं डाला है तुम्हें पालतू जानवर नहीं समझा है कभी भी। हाँ लेकिन शाहिद तुम ऐसे ही सिंदगी जाती हो बैकवर्ड पाबंदियों वाली जागिर्दाराना निजाम चाहती हो। देख लो देख लो अज़स्ट कर लोगी तुम। हम ही मैं एज़स्ट कर लूगी और और ओरत को हरहाल मैं एज़स्ट करना ही होता है और अगर आपने एज़स्ट कर लिया था ना तो आज मैं अपने बाद की मांब़से महरूणा रहता तुम्जे ताना दे रही तुम ताना दे रही हो मुझे भी मागो ते सारी जिन्दगी अकेले तंस तंहा तुम्हारी परवरिश की है औरत को हमेशा समझाता करना पड़ता है परचिस्ट करना पड़ता है उसे खुदरती दोर पे चाहे वो माँ हो बेटी हो या बेहन हो तमझ रही हूं तुम्हारे तंस को लेकिन मैंने तुम्हरे बाप को नहीं छोड़ा था पीबी उन्होंने तलाक की थी मुझे वरना कबीले की सरदारी निकल जानी थी उनके हाथ से अपने बाप के प्रशर में आकर दूसरी शादी की थी उन्होंने और अकेरा चोड़ दिया था एक नहीं कुछ जानना चाहती हूं मगर मैं सिर्फ और सिर्फ शामीर से शादी करूँगी और आपको उसे एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा हर हाल मैं कभी नहीं चाहूंगी कि तुम मेरी तारीख दो रहा हूं मुझे आपकी तारीख से कोई गर्स नी है मैं अपनी तारीख खुद लिखना चाहती हूं एक नई तारीख एक नई मिसाल क्यों सहीं आप शामीरे सहीं पे शक क्यों कर रहे हैं एक ही तो बेटा है मारा क्या कर दिया है इसमें कुछ ना कुछ करेगा जरूर यह मुझे नहीं मालूम वगर उसके तेवर कुछ बदले बदले नजर आ रहे हैं जब भी नसरीन का नाम आता है मौजू बदल देता है और जब शादी की बात करता हूं तो टाल जाता है आखिर क्या वज़ा है साइंस को तजर्बा हासिल करना चाहता है बता रहा था कि शेयर में फैक्टरी लगाएगा साइंस को तालीम दिलाएए तो फाइदा तो उठाएए ना कोई जरूरत नहीं है फैक्टरी की कारकाने की जमीने हैं मारे पास कोई कमी नहीं है और मुझे बड़ी शरम आती है जब लोग बाते बनाते हैं कि वडेरे गुल महम्मद का बेटा शेयर में नौकरी करता है साइं तजर्बा तजर्बा हासिल कर रहा है कह रहा था कि फैक्टरी लगाने से पहले तजर्बा हासिल करना जरूरी है दिबाग खराब हो गया है शामीर का तुम ऐसाब कुछ बताता है और मुझसे चुपाता है डरता है डरता है साइं आप नर्मी से पूचेंगे ना तो कुछ भी ने चुपाएगा आपसे लेकि शादी तो कर ले नसरीन के साथ बाद में करता रहे तजर्बा आप क्यूं जल्दी करें साइं वो अपनी बेटी का भी सोच लिया कर फात्मा साइं जरीना बाद में भी रुख सकते हो सकती है मुझे कोई फिकर नहीं उसकी लेकिन मुझे को है सुलिमान जब भी मिलता है यही कहता है आज भी उसने यही बात की थी मिला था मुझे जमीनों पर तो ठीक है पहले हम जरीना को रुख सकत करते है शामेरी की शादी बाद में होती रहीगी और नहीं फात्मा समझो सुलिमान की शर्त है कि पहले शामीर उसकी बेटी को रुख सकत करके लाएगा फिर वो कासिम के बरात लेकर आएगा जरीना को ले जाने के लिए अच्छा वो सुलिमान का मिजाज तुम जानती है वो घुस्से में आता जा रहा है कुछ ना कुछ करने ही पड़ेगा आखिर वो बेहनोई है मेरा समझती हूं समझती हूं वट्टे सटे का यही तो मसला है अगर कोई गरबर वी तो सल्मान कहीं मेरी बेहन को ना चोड़ दे कह चुका है वो मुझसे खबीस है एक नंबर का आपके निद्वान से जवाब हो नहीं कुछ देवाद को शिश्की जी झुका है जुका मठीज हूं व्यूर्ड करणाओ युका ही विद्वान करेज़ दिए ज़ी प्रणीप्ने अपने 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 धनीप सब्सक्राइब धीस तुम कहा चले का? तुम कहा चले का? फोन के लिए अन करे हो, तुम कहा पर हो? तुम कहा चले का? तुम तुम सिर्फ अपने भाई और भतीजे के बारे में सोचना, अपनी अउलाद की फिकर नहीं है तुझे? नसरीन तेरी बेटी नहीं है ना? इसी बात नहीं है सहीं नसरीन के पैदा होने से पहले ही अदागुल मौमद ने मांग लिया थो उसे चामीर के लिए आप तुनों खामाखामे परेशान हो रहे हैं आज नहीं तो कर वो परहात लेकर शुरूर आएका मा मा कभी तो आखे खोल लिया कर कितनी भूली है तुम दस मही में हो गयें दस शामीर ने अपनी शगल तक नहीं दिखाई कब आता है कब जाता है कुछ पता नहीं तेरी समझ में बात कब आएगी जवान लड़के अपनी मंगेतर को देखने के बहाने ढूंदे मुझे तो कोई खत्रा महसूस हूआ है कैसा खत्रा सहीं अमा शामीर का दिल शहर में क्यों लग गया है को ही तो वजा होगी ना अब तो उसकी तालीम का बाना भी खत्म हो गया है वजा ज़िस बात का डर है के कहीं हमारी नसीन झो इसा है भी लाना कर ऐसा ही अगर ऐसा हुआ तो अमा मामा गुल-मुहम्मद के घर भी जरीणा बूड़ी होकर मर जाएगी आ आप दोनों को खम खमे वह मोरा है अगर ऐसी कोई बात है तो हम अधाकुल मुहमद से जाके बात कर लेते बोलके कली चलते हैं उनके पास कि अधाक॥ ईठीक बमेला तुम् आज सीद्र ही आगि ऑपिस ने गें किया कि श्यूज बीड़िए नायजो क्या कई का इस शांसों तुमसे बात पी तुमसे बुछित मैं तुमसे नायास हूओ चलो वर दो बेट के लादू, हाँ, नहीं बोलु हाँ, हाँ, बोलु हाँ, सारी रात मुझे नेननी आई, और तुम पूच्छो क्या मैं नारास किया हुँ? नहीं सेल मेरा मूड आफ था, क्यों? क्यों? उमसे मुलकात नहीं हो सकी, हमने मिलना था, कोई रिस्पॉंस नहीं था, जाहरे मुझे फिर अपना पून पो सुच करना पड़ा, और नीम की गोलियां खाने पड़ी मुझे सुने थे, कितना परिशान थी और तुम सो गए, यह यह तुमानी महपत? आम नाव, आम सॉरी लेकिन, शामीर तुम जानते हो तुमसे कितना प्यार करती हो, तुम सर्फ मेरी महपत नहीं, मेरा चनून हो, चनून. मैं समझ सकता हूँ, लेकिन यह भी सच है कि मैं भी तुम्हे बेपना चाहता हूँ, इस वक्त तुम्हारा मूट क्यों आफ यह मैं नहीं समझ पा रहा हूँ, शुमीर अम्मी, अब अम्मी को क्या हो? अम्मी को सुनने के तयार ही नहीं है, उचे समझ पनी आरा हम क्या करेंगा हूँ, आप मुझे मिलने दो फो को भात करो ना उन से? अम्मीर तुमसे नफ्राद करती है वो तुमसे नहीं मिलना शाहती श्ममीर, अभर को मैं भी रिखो यह उनकी गिल हमायों जब तक तूम्मीर अंधियो अनमीर को लो पॉर निकाल करो तो मैं जातियो क्या हो तुम्हारी खातिब मेरे भी बरेटाश करने है शामीर, ऐसे वादा करो, हमारे बीच कभी कोई नहीं आएगा, और गर कोई आए तुमें, तुमें जान से मार तुम्हीं, और खुद को भी, तुम सुन रहा है उना? नहीं, हर्गेस नहीं, रिष्टेदारी अपनी जगा, रिवायत और रसूल अपनी जगा, मामा गुल मुहम्मद, चक्कर क्या है, साफ साफ बता दो, चक्कर, कैसा चक्कर? अगर शामीर ने शेहर में घर बसा लिया है, तो हमें बता दो, जूट बोलने की क्या जरूरत है? नहीं, नहीं, अदा सिलिमान, आप खलिट सोच रहे हैं, मेरा बेटा ऐसा नहीं है? यकीन से कहरी ओपर जाई, और क्या? पहले अपने पुत्तर से पूछ लो, मामा साई, बाद में शिरमिंदगी ना उठानी पड़ जाएं, नहीं, वो अपनी मा से कुछ नहीं चुपाता, क्यों फात्मा? जी साई, मेरा बेटा मुझसे कुछ नहीं चुपाता, पहले पूछता है, फिर करता है, अजाज़त लेता है? कुछ मामले ऐसे भी होते हैं, मामी, जिनकी खबर नहीं दी जाती, जिन बातों को चुपाया जाता है. क्या चाहते हो तुम, मैं किस तरह तुम्हें मुत्माइन करूँ? आगे भड़ बात कर, बुत बन के खड़ी हुई है, क्यों आईजे हमारे साथ? अदा गुल मुहमद, हम तो शादी की तारीख लेने आये हैं. तारीख? परेशान की हो गए अदा गुल मुहमद, चामीर को बुलाओ, और पकी तारीख दौ़ा में शादी की, और कितना इंतिदार करेंगे हम लोगे? हम इसी लिए आये थे, समझा करें न आप मेरी बात, मेरी खातिर अदा? ठीक है, मैं शामीर को बुलाता हूँ फोन करके अभी, और फिर तुम्हारे आऊँगा, आ के तारीख पकी करूँगा. क्या तुम भी तयार हो जरीना के बारात में जाने के लिए? जी अदा? नहीं, नहीं मामा शाहीं, फ़ली नस्रीन अपने घर में बस जाये खुशी से, फिर लेकर आऊँगा बारात में, और मैं तो यही उना सादकाबाद में, आपके सामने दूर थोड़ी हूँ मैं, बेख रहे हैं ना आप लोग मुझे? ठीक है, आएं, बैठ के बात करूँ. बैठे ना बैठे, चले आएं, आएं, असलाव ने का माँटी. अच्छा, तुम हो शानी. अकेदे आए हो? तुम पेरेंस नहीं आए तुम? आए, वो भी आज हैंगे, लेकिन फिलहाल नहीं है. तुम एक शरीफ घर में एक शरीफ लड़की का रिष्टा नहीं आए हो, और अपने वालदान को नहीं लाए हो? मैं उन्हें जरूर लामबाद, आप से नवीराख आप में लाए हो, आप से नवीराख आप में लाए हो, जोड़ो, पहले सवाल का जवाब भी छूट, अम्मी प्लीज, आपको जो पूछना शामीर से बुछे, इसके वालदायन से क्या तालुक है? क्यों? बहुत गहरा तालुक है, शादी सिर्फ लड़की लड़के का रिष्टा नहीं, उन्ती दो खानबानों का रिष्टा है, आप में दुरस फ़माया देके हैं मैं लेकिन लेकिन कुछ नहीं, तुम्हारी हिचकचाहट बता रही है या तो तुम्हारे माबाप बेखाबर है या फिर इस रिष्टे के लिए तयार ही नहीं है? मैंने आपसे कहा ना, मैंने ले आता हूँ, भरुसा करे मश्कुरी है. सवाल भरुसे का नहीं है, इर्टियान तकाहिए. क्या मतलब? मुझे जमानत चाहिए. कैसी जमानत? अग्रिमन्ट होगा, लिखत बढ़त होगी के तुम नवीरा को कभी भी नहीं छोड़ोगे, चाहे, कुछ भी होचाहे. कभी दूसरी शादी नहीं है. मन्जूर है. मैं हर तरह की डॉक्मेंटेशन के लिए तयार हूँ. तैसे आप चाहती है, बिल्कुल ऐसे ही हो, जबान के तौन. आर्डे, ओके दे, तुम्हारी पेरेंस के इल्पजार करूंगी मैं. मैं बात करूंगा, तो सौव हीले बहाने करेगा, तुम बात करो, उसे कौफ और पहुचे, और हाँ, खबरदार, वजा मत बताना, सम्झीए? बात करो. जिसे, मैंने तस्रबर भी नी किया था, अम्मी तनी कड़ी चरत रख देंगी. तुम्हे वादा क्यों कर लिया, कैसे नी भाओगे, शामी? जिसे, मैंने तुम्हें जो कुछ भी का, एक माह ओने के नाते हैं, और हम लोग जबान पर अनी जान दे देते हैं, यह रवाइत है वारी, तुम बेफिकर हो, तुम्हेरा साथ मैं कभी नी शोगा, शुज मैं, हलो, बेटा मैं हूँ, बेटा तुम जल्दी गाओ आजाओ, खेरियते ना मा, हाँ हाँ बेटा, खेरियते, लिकन तुम देर मत लगाना, अभी चल पड़ो, क्यों, आपकी तबिर्थ खराब है क्या, हाँ बेटा, दिल बहुत तेजी से अग्याँ, जिल पहुत से घड़क रहा है, बाबा का है, बाबा, आप बेमारे और वो रख, आपको डॉक्टर कर नी दिखाया है, अच्छा अच्छा बीटा, तुम आउ तो सही, तुम से मश्वरा करना है, चायद तुम आजाओ, तुम चीको जाओ, जिन्दगी का कुछ भरोसानी बेटा, अब मा क्या हुआ शामिल, अमा बाब परिशान है, अब मैं अमा और बाबा को लेकरिया होगा, तुम परिशान मत होना, बादरा, आँटी का शक दोरू साबित हो रहा नवीला, कैसे शक, अब तुम अम्मी की तरफदारी कर रही हो ना, बी रियलिस्टिक यार, शामीर अपने काओं गया है, कोई जंग पर थोड़ी ना गया है, और वैसे भी अब टेक्नालोजी से इतनी अडवांस हो गई है कि बंदा अगर जंग पर भी जा रहे तो वो कांटेक्ट में रह सकता है, क्या मतलब, तुम्हारे पास शामीर का लैडनाइन नंबर है, अकर होता वो नंबर जरूर देता है, मुझे उसे नहीं दिया नंबर कोई, फिर वो गायब कहां हो गया है, उसका फोन भी आफ है, हो सकता है, नेटवर्क का प्रॉब्लम हो या, कुछ भी हो सकता है, मुझे क् का पता, नेटवर्क का प्रॉब्लम पहले तो नहीं था, और अब हो गया है, हाँ, हाँ, तुम कैद में हो, क्यों, क्यों, हमें तुम पर इतबाद नहीं रहा है, कहीं तुम पाग न जाओ, नाप कड़ जाएगी हमारी, खुले दिन सबर कर लो बेटा, शादी के बाद चले जाना, आप से कम से कम मुझे मेरा, मेरा फोन तो दे दे, मैं आफिस इतला कर नो, एक दिन का क्या कर आया था, इस वक्त कोई आफिस नहीं खुला होगा, सुबो, अपने मुबाईल से, अपने सामने मैं तुम्हारी बात करा दू, बामा सही, बास, कहिए मैंने, इश्क है सच्चा मुर्शद अपना दश्का मुर्शदक्र कर दोिया का मुबारेक दर्वाजा तो देख लेते सरदार साहर आप हाँ शहवार बेगम मैं सरदार जहांगेर आपकी दहलीच पर पहचाना आपने आपको कैसे भूल सकती है फिर श्रीफ लाइए लेकिन हम महमान को अपनी आउकात के मताबिक एंटर्टेन करते हैं उसकी हैसियत के मताबिक नहीं महमान है ना अप हमारे सिर्फ महमान लेकिन शहवार वेगम हम आपकी बेटी के बाप भी हैं ये भी याद है ना आप क्या अंदर आने के लिए नहीं कहें की आईए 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 हमारी खुशबख्ती है कि आप तश्रीफ लाएं हैं वरना आपकी तरफ से तो हमेशा एक ड्राफ्ट ही आया है अचा ये अपने फराइज अचानक कैसे याद आ गए आपको मौका है अब मिला है मौका क्या मतलब मौका पाबाचानी असलाम अलेकों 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 असलाम जी तिरा अबटो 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 मैं आप भूल के होंगे, है ना? मैं सुरी बिठा, भूर दरसल लह मसुरूफियती इतनी होती है कि क्या करें कोई बात नहीं, मगर मैंने आपको बहुत मिस्किया पापाजानी, बहुत साथा इसलिए तो मैं आगया हूँ अब आप प्लीज मेरे कुछ टाइम निकाले, मुझे आपसे बहुत सारी बाते करनी है हाँ, हाँ, इसलिए तो मैं तुमें लेने आया हूँ तुम मेरे साथ चलो कहां चलो कुछ दिन अपने बाबाजानी के पास में तो गजारो ना? चलो, तुयारी करो, सामान ले लो अपना अब तुम वही रहो हमारी कोठी पाने कोठी में? हाँ, हाँ, क्यूंके तुम्हारी रुखसती वही से होनी है दस दिन के बाद क्या? अब जानी, आप क्या कह रहे है? मैं ठीक कह रहा हूँ, पुतर मैंने तुम्हारी बात ते कर दी है जिंदल खान के बेटे, सुंदर खान के सौनी अरे, नभीरा! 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 इनको इस किसम के दौरे पहले भी पढ़ते रहे दौरी ये किस किसम का दौरा है, डौक्सर? इस्टेरिक फिट से, कन्वर्जन रेक्शन भी कहा जाता है नभीरा, प्लीज, आसान लफजों में समझाओ राइस, नभीरा! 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 जल्दी! नर्स! इजटिनों, इजटिनों, जल्दी! इनने इस्ट्रेरिया है सिर्दाफसाब पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ कर दो शामीर तुम जानते हैं तुमसे कितना ब्याद रती है तुम सर्फ मेरी महापत नहीं है मेरा चुनून हो चुनून स्वादा कर दो हमारे बीच कभी कोई नहीं आएगा और गर कोई आया तुम्हें तुम्हें चांसे मादूए और खुद को भी तुम्हें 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 नहीं नहीं बताया हमारी बेटी जैनी मरीजा है पहले थी भी नहीं आप से मिलने के बात हो गई है लेकिन क्यों मैंने दो ऐसी कोई बात नहीं की जिसका उसके जेन पर इतना असर हुआ है मैंने तो सिफ शादी की बात की थी अभी मुश में आ जाएगी ना खुद पुछ लीजे इतनी संग दिल मत बनो शैवार तुम्हारी भी आउलाद है I'm worried आपको हुक्म देने और मनमानी की आदत है और आपकी बेटी भी बिलकुल आप पर कही है क्या मतलब है तुम्हारा शादी की बात करने से पहले कमसकम एक बार उससे पूछ तो लेते खुल कर कहो साफ साफ कहो शैवार इंसानों और माल मवेशियों में बहुत फर्क होता है लेकिन आपको तो यह एहसास चूकर भी नहीं गुज़ा कहान यह मत सुनाओ यह आपकी बेटी किसी के इश्क में पागल हो रही है उसका नाम है शामीर काउं शामीर जाओ जारीना सकीना से कहो वह गोटे वाले कपड़े तयार हुए या ने कलका वादा किया था उसने अभी तक में इंतजार कर रही हूं दिनी कितने रह गएं जाओ आज शाम अधी देखते हो असलाम ममा वभालेकूं सलाम अरे शामीर बेटा कहा जा रहे हो इदर आओ बैठो मुझे तो में कुछ दिखाने अरे बेटा बैटो तो सहीना बैटो बतँ, यह देखो प्यार हैं नि शेट है नि? और यह यह तो उसे ज़्यादा प्यार है बत़ है यह देखो यह देखो लिखो कितना खुबसूरत है तुम्हारी दादी ने मुझे दिया था बहुत अच्छ नू, मैं अपनी बहू को दोंगी देखो, कितना खुब्सूरत है, उसक्त नौ लाग का बना था, अब तो पताने कितने का हो, है न, कितने प्यारी लगेगी वो अब अब बहुत अच्छा है, आप इसे देखें मुझे, अरे बेटा, कुछ दिर तो मा के पास बेखते, आप देखें मत बड़ा सब्सक्राइब, अच्छा, ठीक है, तो ये है तुम्हारे मारस की वज़ा, उससे मिलकर तो देखें मैं बबाचानी, शामीर अच्छा लड़का है, सवाल अच्छे बुरे का नहीं आए नभीला, बराबरी का है, सर्दारों की बेठियां, सर्दारों और नवाबों की घर ब्याई जाती है, और वहीं खुश रहती है, जी, लेकिन बाबाचानी, मिस्स मैच, कभी कामियाब नहीं होता, मिस्स मैच और अज़िस्ट्में में बहुत फर्क होता है बाबाचानी, वाट? अगर आप और अम्मी अज़िस्ट कर ले थे मेरे खातिर, तुम्हें सारी जिंदेगी बाब की मुपद से महरूम में रहते, जाए. आपके हादों की कपकपाहट मेरे चस्पे को कम्सूर कर रहे हैं बी ब्रेफ बाबाचानी, बी ब्रेफ My choice is death नहीं मुनसिफों के ये फैसले हैं मुहबतों के मुआमले मेरा जुर्म तो मेरा इश्क है, मुझे इश्क ही की सजा मेने किसी और की मुझे क्या खबर, मेरी जान तुझे पेनी सारवे झाल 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 झाल